आपने कभी पोटैटो स्टफ मोदक खाए हैं? नहीं? तो चलिए बनाते हैं हम लोग आज बहुत ही टेस्टी और बहुत ही healthy potato stuff modak. Potato stuff modak बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक मिक्सी की बर्तन ली हूँ। मिक्सी के बर्तन में ये हाफ प्लेट के करीब सूजी है, इसे डालें। इसमें ही चीनी डालें, हाफ प्लेट से भी कम। आप चाहे तो चीनी को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे एक अच्छा मीठापना आती है आपकी जो मोदक में, इसलिए हम लोग डाल रहे हैं। उसके बाद में इसमें अच्छी तरह से पाउडर तैयार कर ले इनकी। ये देखिए इस तरह से पाउडर बनाना है। उसके बाद में एक बड़े प्लेट ले, बड़े प्लेट में ही ये जो हम लोग पाउडर तैयार किए हैं ना, वो पाउडर को डालें। इसी में ये गेहूं आटा है, कम से कम एक प्लेट के करीब, इसे डालें। इसमें ही चुटकी भर नमक डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद में इसमें ही थोड़े थोड़े करके पानी डालें और डो तैयार कर ले। ये देखिए इस तरह से डो तैयार करना है। जैसे नॉर्मली हम लोग रोटी बनाने के लिए डो तैयार करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से डो तैयार करना है। ये देखिए हमारी जो डो है वो तैयार हो गई है। डो को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने रख दे। जब तक कि हमारी जो डो है वो रेस्ट हो रही है, तब तक हम लोग आलू की स्टफिंग बना लेंगे। आलू की स्टफिंग बनाने के लिए ये मैं कम से कम 3 से 4 बॉईल किया हुआ आलू ली हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं, मैं इतना ही ली हूँ। उसके बाद में एक गैस में बर्तन रखें, छोटा सा पैन रखें, आप कढ़ाई या पैन कोई भी कुछ भी रख सकते हैं। इसको अच्छी तरह से गर्म कर ले। उसके बाद में हम लोग जो आलू लिए हैं, बॉईल किया हुआ आलू, इन्हें क्या करें, अच्छी तरह से कद्दूकस करके डालें। आप चाहे तो मैश करके भी डाल सकते हैं, लेकिन कद्दूकस करके डालने से क्या होगी, आपके जो आलू है वो बहुत ही अच्छी तरह से मैश हो जाती है, इसलिए मैं कद्दूकस करके डाल रही हूँ। आप चाहे तो हाथ से मैश करके भी डाल सकते हैं। सभी आलू को इसी तरह से कद्दूकस करके डाल ले। देखिए सभी आलू डालने के बाद में इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर ले। उसके बाद में इसमें ही चीनी डालें। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा मीठा पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा डालिए और थोड़ा कम पसंद है तो थोड़ा सा डालिए, क्योंकि हम लोग पहले भी चीनी डाले हैं तो इस वक्त आप थोड़ा कम भी डाल सकते हैं। चीनी डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए हमारी जो चीनी है कितनी अच्छी तरह से घुल गई है। इस स्टेज में आने तक चीनी को पकाए, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस कम से कम 1 से 2 मिनट ही चीनी डालने के बाद में पकाना है। उसके बाद में गैस बंद कर दे और हमारी जो आलू की स्टफिंग है, इसे आप आलू की हलवा भी बोल सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से आलू की हलवा बनाते हैं। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। ये देखिए आलू जो है इसे निकाल ले और इन्हें ठंडा होने दे। उसके बाद में 10 से 15 मिनट हो गया है। हमारी जो डो है वो भी रेस्ट हो गया है। देखिए कितनी अच्छी तरह से बनी है। उसके बाद में डो को फिर से अच्छी तरह से गूंथ ले। देखिए इस तरह से गूंथना है। उसके बाद में इसमें ही थोड़ा सा आटा ले और बड़ी रोटी तैयार करना है, मतलब कि बड़ी रोटी बनाना है। जैसे आप नॉर्मली रोटी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से इनकी एक बड़ी रोटी बना लेंगे। हम लोग बड़ी रोटी इसलिए बना रहे हैं ताकि हम लोग इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर सके, मतलब कि छोटे-छोटे गोल-गोल टुकड़ा करना है और उसकी फिर मोदक बनाएंगे। आप चाहे तो छोटे छोटे लोई लेकर भी छोटे छोटे पूरियाँ बनाकर मोदक बना सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा इसलिए कर रही हूँ ताकि मेरे जो मोदक है वो सभी मोदक एक ही साइज में दिखे, इसलिए हम लोग ये जो बड़ी रोटी बनाकर इनके छोटे छोटे पोर्शन में कट कर लेंगे। ये देखिए हमारी जो रोटी है वो कितनी अच्छी तरह से बनी है। मैंने थोड़ा बड़ा बनाई हूँ, आप चाहे तो छोटी छोटी लोइयाँ लेकर भी इनकी छोटी छोटे पूरियाँ बना सकते हैं। ये देखिए हम जो बड़े रोटी बनाए हैं उसको एक प्लेट की सहायता से कट कर ले। देखिए इस तरह से कट करना है। हमारे सभी पूरियाँ जो है वो कट करके हो गया है। देखिए इस तरह से कट कर ले। उसके बाद में इन्हें निकाल ले और जो एक्स्ट्रा बची है डो या फिर आटा उसको क्या कर ले, निकाल ले। इसको हम लोग बाद में यूज कर लेंगे। और जो हम लोग छोटे छोटे पूरियाँ कट करके रखे हैं ना, इन्हें हल्का हल्का बेल ले, थोड़े थोड़े बेलना है, बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है, ताकि कहीं से भी ये जो रोटी है या फिर पूरी है ये मोटा ना रहे, इसलिए इनको हल्का सा बेल ले। ये देखिए इस तरह से बेलना है। इसी तरह से सभी पूरियों को बेल ले। उसके बाद में हम लोग जो आलू की स्टफिंग लिए हैं ना, वो आलू की स्टफिंग डाले। देखिए इस तरह से डालना है और इन्हें आलू के स्टफिंग को, आलू के स्टफिंग डालने के बाद में आलू के स्टफिंग को कवर करते हुए देखिए इस तरह से मोदक बनाए। बहुत ही आसान है मतलब कि ये बनाना, बस बीच से स्टफिंग को कवर करना है। देखिए इस तरह से, और ये बन जाती है आपकी मोदक। बहुत आसान है ये बनाना, या फिर आपको जैसे जमता है आप उस तरह से मोदक बना सकते हैं। ये देखिए इसी तरह से बाकी के जो मोदक है उन्हें भी बना ले। ये देखिए हमारी जो मोदक है कितनी अच्छी दिख रही है। इस तरह से आप मोदक बना ले। उसके बाद में मैं गैस में पहले ही तेल गरम करने रख दी थी। तेल जो है हमारे गरम हो गया है। गरम हुआ है या नहीं ये चेक करने के लिए क्या करें, छोटा सा तेल मतलब कि आटे की टुकड़ा डालें और जो आटे की टुकड़ा है वो धीरे धीरे तैर के ऊपर आ रहा, मतलब कि आपके मोदक तलने के लिए तेल बिल्कुल परफेक्ट रेडी है। इस स्टेज में आप मोदक तले। याद रखें तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। आपकी जो तेल है वो बहुत ज़्यादा गर्म होगी तो क्या होगा, आपकी जो मोदक है वो ऊपर से पकेगी लेकिन अंदर से बिल्कुल भी नहीं पकेगी। इसलिए क्या करें, तेल बहुत ही कम गर्म रखें और कम गर्म तेल में ही आप इन्हें तल लें। ये देखिए मोदक डालें और इन्हें पलटा पलटा कर तल ले। ये बहुत ही आसानी से तल कर हो जाती है। जैसे नॉर्मली आप भजे तलते हो, पकोड़े तलते हो, उसी तरह से ये इन्हें भी तलना है। ये देखिए हमारे जो मोदक है वो लगभग तल के हो गया है। इनका हल्का सा कलर चेंज हो गया है, मतलब कि हमारी जो मोदक है वो तलकर हो गया है। इन्हें निकाल ले और बाकी के जो मोदक है ना उन्हें भी इसी तरह से तल ले। ये देखिए हमारे जो दूसरे मोदक है वो भी कितनी अच्छी तरह से तलकर हो गया है, इन्हें भी निकाल ले। उसके बाद में मेरे पास में जो डो बचा था थोड़ा सा, उसकी मैं क्या की हूँ, पूरी बना ली हूँ। पूरी को भी इसी तरह से तल ले, जैसे नॉर्मली आप पूरी तलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से ये जो पूरी है उन्हें भी तल ले। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारी जो पूरी है वो फूल रही है। आप थोड़ा स्टार्टिंग में ही क्या करें, चम्मच चलाते जाए ताकि आपकी जो पूरी है वो अच्छी तरह से फूले। देखिए इस तरह से थोड़े थोड़े चम्मच प्रेस करना है, इससे क्या होती है आपकी जो पूरी है वो बहुत ही जल्दी फूलती है। इस तरह से आप पूरी बना ले। देखिए हमारी जो पूरी कितनी अच्छी तरह से फूल गई है, इन्हें निकाल ले। हमारी मोदक तैयार है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, कितना डिलीशियस लग रहा है ना ये मोदक। और ये बिल्कुल आलू से बनी हुई मोदक है, मतलब कि इसमें हम लोग कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं डाले हैं, सिर्फ आलू और आटे की ये मोदक है। इसी तरह से बनाए खाए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।